अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम देखने जा रहे हैं यूनिट नंबर फोर के अंदर कि हम साइंस से रिलेटेड स्टोरी बुक्स को कैसे अपनी क्लासरूम में पढ़ाएंगे और बच्चों के लिटरेसी स्किल्स भी डेवलप करेंगे और साइंस के कॉन्सेप्ट का नॉलेज भी डेवलप करेंगे। लेकिन टीचर्स किस तरीके से साइंस बेस्ड स्टोरी बुक को क्लास में पढ़ाएं, आज हम ये देखेंगे। हमारे पास एक बहुत ही ज़बरदस्त एक रिसर्च आर्टिकल मौजूद है जो मूज़र ने नाइनटीन नाइन्टी फोर में लिखा था। उस आर्टिकल में उन्होंने बाकायदा एक कहानी ली है जो साइंटिफिक बेस्ड कहानी है, उसके अंदर वेल्स का जिक्र है और उस कहानी को लेके उन्होंने टीचर्स को टीचिंग स्ट्रैटेजीज़ बताई हैं कि आप साइंस से रिलेटेड कहानियों को किस तरीके से क्लास में पढ़ा सकते हैं और पढ़ाने के बाद उनमें किस किस्म की एक्टिविटीज़ जो है डेवलप कर सकते हैं। आप जब आप इस आर्टिकल को पढ़ेंगे तो आपको इसमें मल्टीपल कहानियाँ मिलेंगी, लेकिन हम उसमें से एक कहानी ले रहे हैं आज, जिस कहानी का नाम है आइबिस अ ट्रू वेल स्टोरी। अब ये क्या कहानी है इसको हम देखते हैं और ये कहानी किस ग्रेड के लिए बेस्ट कहानी है। डेफिनेटली किंडरगार्टन के लिए बेस्ट कहानी है, ग्रेड वन ग्रेड टू के लिए बेस्ट कहानी है। इसका कंटेंट ऐसा है जो बच्चे पढ़ सकते हैं इस लेवल के और इन चीज़ों को समझ सकते हैं, उन कॉन्सेप्ट को जो उस बुक के अंदर बयान किए गए हैं। मोज़र ने जब ये किताब ली थी और उसकी एग्जाम्पल बताई थी तो उसका बुनियादी पर्पज़ ये था कि जब हमारे पास हम साइंस थीम की कहानी लेते हैं और वो कहानी एंथ्रोपोमॉर्फिक कॉन्टेक्ट के ऊपर मौजूद हो जिसके अंदर वेल के ऐसे इमोशन दिखाए जा रहे हैं जैसे कि इंसानों के इमोशंस हैं और वो इस किस्म की सोच रही है और बातें कर रही है जैसे इंसान सोचते हैं और बातें करते हैं, तो इस किस्म के थीम को कितने केयरफुली और कितने टेक्निकल तरीके से टीचर को लेके क्लास के अंदर आना चाहिए, प्लानिंग करनी चाहिए और फिर इस कहानी को आ, सुनाना चाहिए और उससे रिलेटेड एक्टिविटीज़ को डेवलप करना चाहिए। सो, uh, इसके लिए प्रॉपर हमारे पास लेसन प्लानिंग का होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जो अहम वजह है वो ये है कि जब हम ये कहानियाँ इतने छोटे बच्चों को इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं तो बुनियादी तौर पे हम उनमें लिटरेसी स्किल्स भी डेवलप कर रहे हैं, उनकी रीडिंग स्किल्स भी डेवलप कर रहे हैं, उनकी स्पीकिंग लिसनिंग स्किल्स भी डेवलप कर रहे हैं। तो हमने ये देखना है कि इस कहानी को जो साइंस के कॉन्सेप्ट पे बेस है हम कैसे इंगेज करेंगे बाकी चीज़ों के साथ। इन कहानियों को बच्चों को सुनाना इसलिए बहुत ज़रूरी है कि ना सिर्फ बच्चों के अंदर एम्पैथी और केयर की फीलिंग डेवलप हो, बल्कि बच्चों के अंदर डिसीजन मेकिंग की भी कैपेसिटी डेवलप हो जिसके अंदर वो एक्शन कर सकें और इस कहानी में हमें कुछ एक्शन भी नज़र आएगा। इस कहानी को गो थ्रू करते हैं और देखते हैं कि कहानी क्या है। आइबिस एक यंग वेल है और बुनियादी तौर पे ये एक ट्रू स्टोरी है। ये ट्रू स्टोरी एक ऐसी वेल के बारे में है जो कि एंटेंगल्ड हुई थी और रेस्क्यू हुई थी नाइनटीन एटी फोर में, और ये पहला रेस्क्यू था जिसमें वेल को रेस्क्यू किया गया था और उसके ऊपर ये कहानी को डेवलप किया गया है। सो हम देखते हैं ये कहानी क्या है। इसके अंदर हमारा मेन कैरेक्टर है आइबिस जो कि एक यंग वेल है और वो यंग वेल क्या करती है, वो अपनी फ्रेंड के साथ आ, समुंदर के अंदर घूमती फिरती रहती है और चीज़ों को देख के एंजॉय करती है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जिसको वो एंजॉय करती है वो है स्टार फिश। जब भी वो स्टार फिश को देखती है वो उसको बहुत एंजॉय करती है और वो उनको देर तक देखती रहती है और अम्यूज्ड होती रहती है। एक दिन आ, इस यंग वेल को आ, समुंदर के ऊपर एक बहुत बड़ा सा साया नज़र आता है और उसको लगता है कि ये सबसे बड़ी वेल है, लेकिन एक्चुअली वो वेल नहीं होती, वो बोट्स होती हैं, वो शिप्स होती हैं, वो किश्तियाँ होती हैं। सो वो डर जाती है और अपनी मदर के पास चली जाती है। आ, लेकिन जब वो रोज़ाना की बुनियाद पे उन शिप्स का साया देखती है जो समुंदर के ऊपर है, तो वो ऊपर जाके एक दफ़ा कोशिश करती है कि मैं देखूँ ये क्या चीज़ें हैं। जैसे ही वेल ओशन के ऊपर आती है, आज जो उन कश्तियों में लोग बैठे होते हैं वो वेल को देख के बहुत खुश होते हैं, तालियां बजाते हैं और अप्रिशिएट करते हैं। और वेल इस चीज़ से बहुत ही खुश होती है कि कोई ऐसी क्रिएचर भी है जो उस जैसी नहीं है और जो समुंदर के ऊपर है, और वो उसको देख के खुश होती है। उसके बाद ये उसका मामूल बन जाता है। वो जब शिप्स देखती है वो ऊपर आती है और शिप्स के करीब जाती है, जहाँ लोग उसे छूते हैं, उसे प्यार करते हैं, टच करते हैं, इंजॉय करते हैं। लेकिन एक दिन उसके साथ एक हादसा हो जाता है। गलती से वो एक ऐसी बोट के पास चली जाती है आ, जिसके साथ एक जाल बिछा होता है जो मछलियाँ पकड़ना चाहता है, और वेल उसमें फंस जाती है। आइबस क्या करती है, पूरी जान लगा के अपने आप को जाल से तो छुड़ा लेती है, लेकिन वो जाल उसके मुंह के ऊपर और उसकी दुम के ऊपर बन जाता है और वो किसी भी हाल में उससे छुटकारा नहीं पा पाती। आहिस्ते आहिस्ते डेफिनेटली उसकी खाने पीने की कैपेसिटी ख़त्म हो जाती है, क्योंकि उसके मुंह के ऊपर वो जाल बंधा होता है और वो इस स्ट्रगल के अंदर कमज़ोर होती जाती है और उसको ये रियलाइज़ होने लग जाता है कि शायद अब मैं मर जाऊंगी। वेल के लिए ज़रूरी है कि वो सरफेस के ऊपर जाए और वहाँ भी ऑक्सीजन को ले, लेकिन क्योंकि उसके पर और उसके जो दुम हैं और फिन्स हैं वो बंधे हुए होते हैं, इसलिए वो तैरते हुए ऊपर नहीं जा पाती। इसी दौरान उसकी फ्रेंड वापस आती है और वो इस आइबिस को पुश करती है और पुश करके समुंदर की सरफेस पे ले जाती है। लेकिन अब आइबिस का लोगों के ऊपर से भरोसा उठ गया है और वो उनको देख के डर जाती है, दोबारा समुंदर के अंदर चली जाती है। लेकिन वो देखती है कि एक स्टार फिश जैसा हाथ उसको नज़र आता है जो उसे हेल्प करना चाह रहा होता है। सो, वो उस हाथ को देख के और स्टार फिश से जो उसकी मोहब्बत होती है उसको देख के वो वापस सरफेस पे आती है और लोग डेफिनेटली उसको इंटेंगल करते हैं और हेल्प आउट करते हैं कि उसके चेहरे के ऊपर से, उसके मुंह के ऊपर से और उसकी दुम के ऊपर से जाल हट जाए। जब वो जाल हट जाता है तो आइबिस बहुत खुश होती है और बबल्स को जो है अब वो लोगों के ऊपर फेंकती है और लोग भी बहुत अम्यूज्ड होते हैं और उसका और लोगों का ट्रस्ट दोबारा बन जाता है और इस तरीके से एक वेल जो है, एक यंग वेल है, वो रेस्क्यू हो जाती है। Now that is a very very amazing beautiful story जो कि बच्चों के इमोशंस के साथ भी जुड़ी हुई है और इस कहानी के अंदर जो लैंग्वेज इस्तेमाल की गई है वेल से related, that is true facts and figures. और जब वो कहानी को पढ़ते हैं तो उससे और क्या कर सकते हैं, क्या एक्टिविटीज़ डेवलप कर सकते हैं, ये हम आगे देखेंगे।